गाइज, मूवी में आप लोग देखेंगे कि एक आदमी अपने कार में लैंडस्लाइड के नीचे फंस गया है। इस दौरान वो आदमी क्या कुछ करने की कोशिश करता है और क्या वो यहाँ से निकल पाएगा, आप लोग इस मूवी में जानेंगे। सो मूवी स्टार्ट होती है और हम यहाँ जैक्सन नाम के एक आदमी को देखते हैं। जैक इस समय बेहोशी के हालत में था और जब उसे अब होश आता है तो वो देखता है कि जिस कार में वो ड्राइव कर रहा था अब वो उसमें फंस चुका है। जैक शीशे से बाहर देखता है तो उसे बाहर कीचड़ और मिट्टी के अलावा कुछ भी दिखाई नहीं देता। जैक को कोई भी आइडिया नहीं है कि वो आखिरकार यहाँ कैसे आ गया। खैर, उसे ये तो पता चल गया है कि उसकी कार मिट्टी में दफन हो गई है, मगर ये कैसे हुआ है इसका आइडिया उसे अभी तक नहीं है। जैक जल्दी से डैशबोर्ड में चेक करता है और वहाँ उसे अपना फोन मिलता है। वो फटाफट इमरजेंसी नंबर पर कॉल करता है, लेकिन ये बात ऑब्वियस है कि इस मामले में नेटवर्क नहीं पकड़ेगा। जैक अब पैनिक हो जाता है, जिसके बाद में वो कार को स्टार्ट करके उसे यहाँ से आगे बढ़ाने की कोशिश करता है, मगर इसके चक्कर में उसकी कार जहाँ फंसी थी वो और भी अंदर धंसती चली जाती है। जैक के पास में वेट करने के अलावा कोई दूसरा ऑप्शन अब नहीं है, क्योंकि अगर वो लैंडस्लाइड में दबा हुआ है तो जरूर जल्द ही उसकी मदद के लिए भी कोई आएगा। जैक अब अपना फोन निकालकर खुद की वीडियो शूट करने लगता है। उसे रेगुलर वीडियो रिकॉर्डिंग करने का शौक है तो यहाँ पर भी ये मौका नहीं छोड़ता। जैक अब याद करने की कोशिश करता है कि जब वो घर से बाहर निकला था तो इसी रोड को वो फॉलो कर रहा था, मगर उसके साथ में बाद में क्या हुआ इसका आइडिया उसे नहीं हो रहा है। खैर, आज जैक के लिए खास दिन है। जैक की गर्लफ्रेंड लॉरी का आज बर्थडे है और वो उसके लिए गिफ्ट लेके जा रहा था। वो फिर से वीडियो शूट करते हुए यहाँ की सिचुएशन रिकॉर्ड करता है कि तभी उसकी कार में सनरूफ का जो शीशा होता है उसमें क्रैक आने लगता है। इससे ये मालूम पड़ता है कि जैक के पास में ज्यादा टाइम नहीं है और वो काफी अंदर इस कीचड़ में दबा हुआ है। जैक अब अपना फोन निकालकर इसमें लटकाकर यहाँ पर यह पता लगाने की कोशिश करता है कि उसकी कार किस डायरेक्शन में टिल्ट हो रही है। फोन से जब सही अंदाजा नहीं लगता है तो वो पानी की ड्रॉप से पता लगाता है। अब तभी वो देखता है कि कार के एयर कंडीशनर वाले पार्ट से कई सारी चींटियां आने की कोशिश कर रही हैं, जिसके बाद में वो वहां पर टेप चिपकाकर वहां का रास्ता ब्लॉक कर देता है। जैक अब अपने कार का हॉर्न बजाता है। वो सोचता है कि शायद ये आवाज बाहर किसी को सुनाई दे जाए, मगर इसका कोई भी फायदा नहीं है और ये बात जैक को जल्द ही रियलाइज हो जाती है। जैक को लॉरी की बहुत ही ज्यादा याद आ रही होती है, जिसके बाद में वो अपने फोन में उसके वीडियो व्लॉग को चला के देखने लगता है। इन सब के बाद में अब जैक कुछ देर सोने की कोशिश करता है, लेकिन सोते हुए भी इस कार की तरह उसे सफोकेशन होने के ही सपने आ रहे थे। अब उसके सोते हुए 5 घंटे बीत गए, मगर मदद के लिए यहाँ पर कोई भी नहीं आया। इससे जैक को कुछ आइडिया लग जाता है कि शायद ये खबर बाहर किसी को पता नहीं होगी, इसीलिए जैक खुद से ही कुछ करने की कोशिश करता है। वो कार के शीशे को हल्का सा डाउन करके वहां पर अपना हाथ डालता है, लेकिन तभी इतने में वहां से ढेर सारा कीचड़ कार के अंदर भरने लगता है, जिससे जैक फिर से उसे दोबारा जल्दी से बंद करता है। अब इस तरफ जो सनरूफ में हल्का सा क्रैक था वो अब बड़ा होने लगता है। जैक वहां पर टेप लगा के उसे सील करता है और कांच और न टूटे इसीलिए किसी सहारे से उसे स्टेबल कर देता है। इतने पैनिक वाली सिचुएशन के बाद में जब उसे प्यास लगती है तो वो बिना रुके उसके पास में जो पानी था उसे पीने लगता है, मगर पानी खत्म हो जाने के बाद में अब उसे रियलाइज होता है कि जब उसे अब आगे प्यास लगेगी तो वो क्या करेगा। जैक अब उसके सामने सीट पर क्रॉस बना के गॉड से प्रे करता है कि प्लीज मुझे यहाँ से निकाल दो, मैं कुछ भी करूंगा।
वो रोते हुए कहता है कि बस वो लॉरी को देखना चाहता है। अब गॉड से बस प्रे करके आप अपनी मेंटली स्ट्रेंथ तो बढ़ा सकते हैं, बट किसी चीज में कामयाब होने के लिए खुद एफर्ट करना तो पड़ेगा ही। इसीलिए जैक अपने कार में रखे हुए सारे सामानों को एक जगह पर इकट्ठा करके चेक करता है कि कौन सा टूल उसके काम का है। जैक ने जहां पर सनरूफ में टेप लगा के सील किया था वहां से वाटर ड्रॉप्स की बूंदें निकल रही थी, जिसके बाद में जैक इसे पीने की कोशिश करता है और जब वो इस छेद को उंगली करके इसे बढ़ाने की कोशिश करता है तो उसकी उंगली कट जाती है। अब इसके बाद में वो अपने बॉटल और थोड़े से जुगाड़ के जरिए उसमें पानी इकट्ठा करना शुरू कर देता है। जल्द ही इसमें काफी पानी हो जाता है, जिसे वो निकालकर बाद में पीने के लिए रख देता है। जैक को यहाँ पर अब ये पता लगाना है कि उसके ऊपर की जो मिट्टी है वो कितने ऊपर तक है। इसके लिए वो एक रॉड को ऊपर डालने की कोशिश करता है, मगर उस रॉड का जो दूसरा सिरा था उसमें मिट्टी चली जाती है, जिसके बाद में जैक फिर से उसे हटा के एक नया जुगाड़ लगा के दोबारा ट्राई करता है, मगर अब वो इस काम को थोड़ी देर के लिए छोड़कर अपने खाने के लिए रेडी हो जाता है। उसके पास में चिप्स का एक पैकेट तो है, मगर उसमें चिप्स सिर्फ एक ही है। वो इस छोटे से टुकड़े को ही खाकर अपने आप को सेटिस्फाई करता है और उसने जो वाटर कलेक्ट किया था वो दिखने में ही मिट्टी वाला लग रहा होता है, लेकिन इतने प्यास के चलते जैक को भी ये बेहद ही टेस्टी लगता है। अब खा पी लेने के बाद में वो फिर से अपने प्लान पर स्टिक हो जाता है। वो रॉड को धीरे धीरे मिट्टी के अंदर डालता है, मगर काफी अंदर चले जाने के बाद में यह रॉड छोटा पड़ जाता है, जिसके बाद में अब वो यहाँ पर दूसरा टुकड़ा जोड़ के उसे ऊपर ढकेलता है। फिर इस वक्त तक ये रॉड काफी ऊपर पहुंच जाता है। अब जैक यहाँ पर यही प्रे कर रहा है कि उसकी जो प्लानिंग है वो सक्सेसफुल हो। जैक अब इस पाइप में एक पतला सा वायर डालकर ऊपर जो उसने कवर बनाया था उसको जब हटाता है, जिसके बाद में अब जब वो नीचे से झांक कर देखता है तो उसे आखिरकार बाहर का नजारा दिखाई दे जाता है। इसे देखकर जैक इतना खुश होता है जैसे कि वो अब आजाद हो गया हो। वो इसी के जरिए कुछ फ्रेश एयर भी लेता है, जो कि उसके लिए ये कमाल का एक्सपीरियंस होगा। जैक इसी के जरिए इसमें चिल्लाकर हेल्प मांगने की भी कोशिश करता है। उसे लगता है कि शायद अब बाहर उसे कोई सुन लेगा, मगर ऐसा कुछ भी नहीं होता। अब तभी उसके माइंड में एक आइडिया आता है, जिसके बाद में वो एक कागज के टुकड़े को जलाकर इस होल के पास में धुआं ले जाता है। अब जब धुआं बाहर जाएगा तो इसे कोई बाहर से देख पाए और यहाँ इसके फंसे होने का भी पता लग जाए, मगर आग थोड़ा तेज हो जाती है, जिसके चक्कर में पूरी कार में ही धुआं धुआं हो जाता है। अब वो कुछ देर टाइम पास करने के लिए अपने लाइफ के मोमेंट्स को याद करता है कि तभी उसका वो पाइप मिट्टी के साथ में नीचे की ओर आने लगता है। जैक जल्दी से इसे संभालने की कोशिश करता है, मगर अचानक से यह रॉड उसके सर पर लग जाती है और ब्लड आने की वजह से वो बेहोश हो जाता है। बेहोशी के हालत में जैक जो सपना देखता है वो भी कुछ नाइटमेयर से कम नहीं है। होश आने के बाद में हम देखते हैं कि उसे काफी ब्लड आया है, जिसे रोकने के लिए जैक अपनी शर्ट को सर पर लपेट लेता है। अभी तक उस सनरूफ के जरिए कार में काफी सारा कीचड़ आ चुका था। वो कीचड़ में चेक करता है जिसमें उसे बर्ड की एक डेड बॉडी मिलती है, लेकिन वो उसे कीचड़ में ही रख देता है और अगर वो जल्दी यहाँ से नहीं निकल पाएगा तो इसे खाने की सोचेगा। अब एक बार वो फिर से अपने फोन से खुद की वीडियो बनाता है, मगर इस वक्त तक जैक को रियलाइज हो गया था कि शायद वो बाहर नहीं निकल पाएगा। इसीलिए वो लॉरी और अपने होने वाले बच्चे के लिए मैसेज बनाता है कि वो उसे बहुत प्यार करता है। जैक वीडियो इसलिए भी बना रहा होता है ताकि लॉरी ये ना समझे कि जैक उसे धोखा दे के भाग गया।
जैक को लगातार नाइटमेयर्स वाले सपने आए जा रहे थे, मगर यहाँ से निकलने की उसकी जो भी प्लानिंग थी उसमें सक्सेस की कोई भी उम्मीद नहीं नजर आ रही थी। जैक एक बार फिर से रिलैक्स होकर दोबारा सोचता है कि वो आखिर उसके साथ में ये कैसे हुआ था। उसे अब ध्यान आता है कि जब वो कार से जा रहा था तो रास्ते में लैंडस्लाइड के चलते वो इसी बीच फंस गया। जैक का जो घाव था वो भी पकने लगा था और टाइम पास करने के अलावा जैक को और कुछ सूझ नहीं रहा है। वो शीशे पर कार्टून की ड्राइंग बना रहा था और फिर जब वो शीशे पर पेन से पॉइंट करता है तो शीशा चटक जाता है। अब शीशा टूट जाने की वजह से यहाँ पर मिट्टी भरना चालू हो जाती है। कार के रूफ की छत भी नीचे दबने लगी थी, लेकिन जैक किसी सहारे से इसे रोक देता है। अब जैक ने ठान लिया है कि वो कुछ न कुछ करके बाहर जाने का ट्राई जरूर करेगा। खैर अब पानी यहाँ तो है नहीं तो उसे खुद की टॉयलेट को पीकर ही काम चलाना पड़ता है। और फिर चिप्स के रैपर को अच्छे से चाट कर जैक जो लॉरी को गिफ्ट देने वाला था, जो कि एक्चुअली प्लांट के सीड्स थे, उसे भी खा लेता है। अब इसके बाद जैक अपनी बॉडी पर मोटर ऑयल लगाकर अपने फोन में उसका फेवरेट म्यूजिक चला के उसके ऊपर जो भी मिट्टी थी उसे काटते हुए यहाँ से निकलने वाला होता है। मगर जितना आसान ये सुनने में लग रहा है उतना आसान ये है भी नहीं, और खास तौर पर जब यहाँ की ऑक्सीजन भी कम पड़ गई हो। खैर हवा का तो वो जुगाड़ बना लेता है। वो टायर को अपने साथ में रखता है ताकि वो उससे एयर ले सके और इसके बाद में अब लगातार कोशिश करते हुए वो इस मिट्टी को काट कर आखिरकार उसे बाहर जाने के लिए रोशनी दिखाई दे जाती है। जैक अपना हाथ बाहर निकाल कर फ्रेश एयर फील करता है और बाद में जब वो बाहर आता है तब जाके उसके जान में जान आती है। उसके बाहर आते समय उसका फोन नीचे गिर गया था, लेकिन दोबारा फोन लाने की कोई जरूरत नहीं है जब वो खुद ही बाहर आ गया है। जैक अब लॉरी के पास जाएगा, उसका बर्थडे सेलिब्रेट करेगा और इसी हैप्पी एंडिंग के साथ में इस मूवी का एंड होता है। मूवी को देखकर हमें ये बात तो जरूर पता चलती है कि छोटी सी बात को भी इग्नोर ना करके उम्मीद को बनाए रखना चाहिए, क्योंकि जब तक उम्मीद है तब तक सब मुमकिन है। तो ये थी 2013 की एक थ्रिलर मूवी का एक्सप्लेनेशन। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने इस मूवी के एक्सप्लेनेशन को एंजॉय किया होगा। मूवी का एक्सप्लेनेशन अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर अगर आप लोग नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।